एक वर्ड आता है लाइन हाजिर होना, एक वर्ड आएगा सस्पेंड या निलंबित होना, और एक वर्ड आता है बर्खास्त या डिसमिस होना या टर्मिनेट होना। देखिए ये तीनों में बुनियादी अंतर क्या है। इसमें एक वर्ड जो होता है लाइन हाजिर, पहला चीज कि ये पुलिस डिपार्टमेंट से है। मान लिया जाए कि कोई थानेदार या कोई सिपाही किसी ऐसे जगह पर नौकरी कर रहे हो, कर रहा हो जहां पर कुछ भूचाल पैदा हो गया हो, कोई हलचल पैदा हो गया हो और उसको वो संभाल पाने में पूर्णतः सक्षम नहीं रहा, तो उस कंडीशन में उच्च अधिकारी पर दबाव पड़ता है कि यह व्यक्ति यहाँ के लायक नहीं है, तो उस कंडीशन में उस व्यक्ति को वहां से हटाकर किसी दूसरे काम में लगा दिया जाता है, तो उसको हम लोग कहा जाता कहते हैं लाइन हाजिर। इसमें वेतन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, सेवा शर्त पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, ना ही महंगाई भत्ता रोका जाता है, ना कुछ होता है। मतलब लाइन हाजिर पुलिस डिपार्टमेंट का एक शब्दावली है, उन अधिक उन कर्मचारियों के लिए या उन पुलिसों के लिए जो अपने उत्तरदायित्व का निर्वहन सही ढंग से नहीं कर पाते। अब दूसरा टर्म आता है सस्पेंड या निलंबित करना। सस्पेंड या निलंबित दोनों एक ही टर्म है। इस शब्द का मतलब होता है कि ये काम पहला चीज है कि जो अथॉरिटी होता है कोई भी डिपार्टमेंट में, जो उच्च अधिकारी होता है वो उच्च अधिकारी अपने से नीचे के अधिकारी के ऊपर इस पावर को उपयोग में ला सकता है। इसमें क्या होता है कि आपका वेतन जो है वो 50% कर दिया जाता है। वेतन कितना मिलेगा? आधा मिलेगा। आपके ऊपर जो आरोप लगा है, आपको जिस आरोप के आधार पर सस्पेंड किया गया है, दैट इज निलंबित किया गया है, वो आरोप की जांच होगी कि आपके ऊपर लगाया गया आरोप सही है या गलत है। दूसरी चीज, तीसरी चीज, आपको जो महंगाई भत्ता सरकार देती है, महंगाई भत्ता जो सरकार देती है, ये महंगाई भत्ता बंद हो जाए। हमने क्या कहा कि सस्पेंड या निलंबित होने के बाद अधिकारी जो है उच्च अधिकारी कर सकता है, वेतन इसमें आधा कर दिया जाता है, लेकिन सेवा समाप्त नहीं होता है, तुमको डिपार्टमेंट में ही या किसी अन्य डिपार्टमेंट में भेज दिया जाएगा। अब आपके आरोपों की जांच होगी। अब कहोगे कि आरोप अगर लगाया हुआ सही निकला तो, तो बहुत कुछ हो सकता है, उसमें यह भी हो सकता है बर्खास्त या डिसमिस। इसी को हम लोग बोलते हैं टर्मिनेट करना। क्या करना? टर्मिनेट। ये कोई भी डिपार्टमेंट में साधारण अधिकारी को नहीं होता, ये डिपार्टमेंट के सर्वोच्च अधिकारी को होता है, उच्चतम अधिकारी को होता है। इस टर्मिनेट करने का मतलब हो गया सेवा समाप्त।
महंगाई भत्ता तंगाई भत्ता भाड़ में जाए, आपको वेतन नहीं मिलेगा क्योंकि आपकी नौकरी ही समाप्त कर दी गई है, नौकरी खत्म। और किसी भी विभाग में आप नौकरी नहीं कर सकते, मतलब पूर्णतः सेवा समाप्त है, कोई विभाग में नौकरी नहीं कर सकते, आप चुनाव नहीं लड़ सकते, ये कहलाएगा बर्खास्त या डिसमिस। सौ शब्दों के बदले एक शब्द आप लोग जान लें। लाइन हाजिर होना पुलिस डिपार्टमेंट का है, ई एक तरह से जनता के मनोभाव को रखने के लिए किया जाता है, इसका मोटिव कोई सजा देना नहीं होता है। दूसरा चीज, सस्पेंड या निलंबित करने में वेतन हाफ कर दिया जाता है, नौकरी समाप्त नहीं होती, सर्विस उससे लिया जाता है, महंगाई भत्ता रोक दी जाती है। लेकिन बर्खास्त या डिसमिस या टर्मिनेट का मतलब होगा कि आपकी सेवा 100% समाप्त की जाती है, चुनाव नहीं लड़ सकते, किसी अन्य विभाग में नौकरी नहीं कर सकते। अगर वाकई आप लोगों को लगे कि ये दिया हुआ इंफॉर्मेशन आप लोगों के काम के लिए कमाल का है, तो निश्चित रूप से वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दें। जय हिंद।